प्यारे बच्चों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक पोएम। पोएम टाइटल है Nature's magic. इसका अर्थ होता है प्राकृतिक जादू। writer हैं हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय। यह क्लास 6 का चैप्टर नंबर 8 है। writer के बारे में कुछ बता दें। writer का जो बर्थ हुआ था अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ था। इनका डेथ हुआ था 1990 ईस्वी में हुआ था। यह एक कवि, नाटककार, अभिनेता, संगीतकार और प्रथम लोकसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। यह एक बहुत बड़े कवित्री सरोजिनी नायडू के छोटे भाई हैं। अब पोएम शुरू करते हैं। पोएम जो है वो प्रकृति के ऊपर आधारित है। यदि पोएम पसंद आए तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दें बिना कुछ कहे हुए। अब पोएम शुरू करते हैं। There is a magic everywhere on the earth and in the air, in the water, in the sky, there and here and here and there. There is magic everywhere waiting to enchant the eye. अर्थ समझाते चलते हैं। There is magic everywhere, सभी जगह जादू ही जादू है। On the earth and in the air, इस पृथ्वी पर, इस भूलोक पर और हवाओं में। In the water, in the sky, जल में और नभ में। There and here, वहाँ और यहाँ। हेयर एंड there, यहाँ और वहाँ। There is a magic everywhere, सभी जगह जादू ही जादू है। Waiting to enchant the eye, आँखें इंतजार करती है उस जादू का, उस मोहित कर देने वाला चीज़ों का आँखें इंतजार करती है। Nature toils for hours and hours. Toils का मतलब ये होता है कि दुष्कर या कठिन, दुष्कर या कठिन, यानी प्रकृति जो है घंटों दर घंटों कठिन कार्य करती रहती है। You have only got to see, और आप जो है सिर्फ और सिर्फ इसको देख सकते हैं। How the busy purple bee, किस प्रकार से बैगनी कलर का जो मधुमक्खी है किस तरह से बिजी रहती हैं, व्यस्त रहती हैं। Buzzing wild in scented boughs, boughs का मतलब होता है कि घनेदार, छायादार, छायादार जो वृक्ष होता है उसमें एक जो बी है, बी उसमें हाइव बनाता है, यानी छाता बनाता है अपने मधु को रखने के लिए। सेंटेड, वो जो छाता है वो सुगंधित छाता जंगल में गुनगुनाते हुए बनाते हैं। Gathers honey from sweet flowers, और स्वीट फ्लावर से, मीठी मीठी फूलों से वह गेदर करती है, इकट्ठा करती है हनी, मधु को इकट्ठा करती है और जमा करके उसमें रखती है। Nature draws us one and all, प्रकृति चित्रांकित करती है। ड्रॉज मतलब चित्रांकन करना, हम लोगों को चित्र चित्रांकित करती है। वन एंड ऑल, एक और सभी, यानी शुरू से लेकर अंत तक जितने भी है सारे के सारे चीज़ें प्रकृति ही चित्रित करती है। टू हर इंटरटेनमेंट हॉल, वो अपने हॉल मतलब होता है सभा कक्ष या महासभा, वो अपने जो मनोरंजन का महासभा कक्ष है उसमें अपना चित्रित करती है। Where a thousands shapes perform, वहाँ हजारों, जहाँ पर हजारों जो है आकृति परफॉर्म करती है। परफॉर्म का मतलब होता है कि वो अपना अभिनय करता है। There is delightful pantomime, pantomime का मतलब होता है कि निःशब्द भाव दर्शाना। निःशब्द भाव का दर्शाने का मतलब होता है यानी बिना कुछ कहे हुए, बिना कुछ कहे हुए अपनी काम करते रहना ही उसको पेंटोमिम कहलाता है। फिर से बता देते हैं आपको। टाइम्स डिलाइटफुल, समय जो होता है बहुत ही दिलचस्प होता है। पेंटोमिम यानी बिना कुछ कहे हुए हमेशा दिलचस्प तरीके से, अच्छे तरीके से, सुहावने तरीके से वो हमेशा काम करती रहती है। Clad in colours cool and warm, cool और वार्म यानी ठंडे और गर्म रंगों से ढके हुए रहते हैं। क्लैड मतलब होता है ढके हुए रहना, लिपटा हुआ रहना, यानी गर्म और ठंडे रंगों से वह लिपटे हुए रहते हैं। Taking all of us by storm, ये सारे कुछ तूफान के द्वारा हमें दी जाती है। एवरी मोमेंट एवरी टाइम, प्रत्येक क्षण प्रत्येक समय। Watch with wonder in your eyes, आप अपने आँखों से सारे वंडर, सारे आश्चर्यचकित कर देने वाले चीज़ आप अपनी आँखों से देख सकते हैं। द परफॉर्मेंस गोइंग ऑन, The performance going on, performance का मतलब होता है कि प्रदर्शन, प्रदर्शन जारी है प्रकृति का। Noon and dusk and night and dawn कह रहा है यहाँ पे दोपहर, डस्क, डस्क मतलब होता है शाम, वैसे शाम न ज़्यादा रात है न ज़्यादा दिन है उसको बोलते हैं, इसको गोधूली वेला भी बोलते हैं। नाइट एंड डाउन यानी दोपहर से लेकर शाम तक, शाम से लेकर रात तक, रात से लेकर सुबह तक उसकी प्रदर्शन जो है हमेशा जारी रहती है प्रकृति के। आगे कह रहा है कि स्लोली we will realise, धीरे धीरे हम लोग महसूस करते हैं beauty with her magic pull, कि उसकी जो सुंदरता का जादू है वो मुझे आकर्षित करती है, खींचती है, आकर्षण करती है। Draws us to herself and stars, प्रकृति खुद रेखांकित करती है, चित्रित करती है वो खुद ब खुद, और उनके जो स्टार हैं, सितारे हैं, वो भी साथ में। यहाँ पे स्टार्ट्स होना चाहिए था, स्टार्ट्स, तो स्टार्ट यानी शुरू करती है, वो खुद ब खुद रेखांकित करती है और शुरू करती है। एक्सक्विजिटली ब्यूटीफुल, एक्सक्विजिटली का मतलब होता है कि नज़ाकत से, नज़ाकत से का मतलब यहाँ पे ये होता है कि बहुत ही बड़े स्तर से, बहुत ही अच्छे ढंग से अपनी सौंदर्य का प्रदर्शन करती है। Love of nature in our hearts, love of nature in our hearts यानी अपने, हम लोग अपने हृदय से प्रकृति को बहुत स्नेह करते हैं, प्यार करते हैं। इस प्रकार से जो प्रकृति है वो अपनी छटा बिखेरती है, अपनी सौंदर्य को प्रदर्शन करती है, अपनी जादुई दिखाती है। तो ये जो writer है प्रकृति के बारे में हमें बताते हैं। यदि आपको पोएम पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें।